सामने मेरी बेकरी है जिसमें मैं काम करती हूं यह उसकी सामने आयल है डेखो कितने सूप टी तैमाटर का मैश्रोम का क्रीमी वेजीटेबल सूप टीमाटो सूप डेखो टीमाटर कटेवे चॉप टीमाटर ग्रीन लेंटिल, डालें, और ये सारा बेकिंग का समान, जिए रखो, कितनी प्यारी प्यारी बेकिंग, मुफिन्स वगरा के ओपर डालने वाली चीज़ें, स्पंच बनाने का सारा समान, डिफेंट किसम की आइसिंग शुगर वगरा, मैदा, सब कुछ मिलता है, खाली कॉन्स, ये रिखो, खाली कॉन्स, टॉप पे रखी है न, उसके अंदर बच्चों क्वाय स्ट्रीम डालके, जो कंटेनर में होती है, ये मेरी बेकरी है, जो मैंने काम फिनिश किया है, ये 12 फूट की बेकरी है, इधर से लेकर, ठीक है, इस ब्लैक से इस ब्लैक ये रिखो, यहां से लेकर, और वहां तक, ठीक है, तो इसकी रिखो न, जो इसकी मिनिमम सेल है, जो स्टेटर्ड़े को होती है, और फ्राइड़े को होती है, वो होती है, तक्रीबन एक लाख, बीस हजार ये सम्थिंग, अंदर की देखो, इतनी है, वो नही है, तो देख लो, अमरा देखना टाइम है, पांस से छे, तो मैं काउं से आयो, थोड़ी से देर हो जाती है, वरना से देखो, ये टिमाटर फ्यास की चतनी बनाओके, ग्रीन चिली जालके, ये गार्लिक और जिंजर और काली मिर्श में माद हुए, कि मालू क्यों है, वो ऐसा, वो इसके लिए है, चिकन पैटीज, नीचे से होगी है, वो पर से होड़ी है, देखो कितने भूली है, ब्राउन होना शुरू ही जादी, तो ये मसाला जाएगा इसके अंदर, और ये रेडी होगी है, इसको मैं छेड़ने दी, बस तो थोड़ी से हो ठंडी होगा, रोटी बना जो, कि मा भी रड़ी हो गया, बस तो मैंने गरम मसाला डाला है, एक बोट बार अच्छी तरह गरम कर करूंगे, रोटने में रोटी बन जाएगी,